नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि पेंशनर के खाते में आ गई है बढ़ी हुई राशि, तो हर पेंशनर जाने की उसे कितने मिलेगी पेंशन। तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों नए साल की शुरुआत पेंशन भोगियों के लिए काफ़ी अच्छी रही है। केंद्र की मोदी सरकार ने बढ़ी हुई महंगाई भत्ते को पेंशन के अकाउंट में क्रेडिट करने की मंजूरी दे दी है। सरकार की तरफ से बैंकों को निर्देश दिया गया है कि पेंशन के महंगाई राहत में जितनी भी बढ़ोतरी हुई है उसके हिसाब से पेंशन की गणना का काम शुरू कर दिया जाए। सरकार ने इस बात को साफ कर दिया है कि बैंकों को विभाग के आदेश का इंतजार करने की जरूरत नहीं है। सेंट्रल पेंशन अकाउंटिंग ऑफिसर के senior accountant officer Satish Kumar Garg का कहना है कि बैंकों को जल्द से जल्द सेंट्रल सिविल पेंशनर, संसदों, स्वतंत्रता सेनानियों और सुप्रीम कोर्ट पेंशन भोगियों को पेंशन जारी करना है। पेंशन में विभागों की ओर से कई की गई नई नई बढ़ोतरी को भी शामिल किया जाएगा। पेंशन जारी करने वाले बैंक को अगर यह निर्देश नहीं मिला है तो वह उनके पोर्टल पर इससे संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों स्वतंत्रता सेनानी जो भारत के बाहर पीड़ित थे उनकी पेंशन को अट्ठाईस हजार रुपये से बढ़ाकर छत्तीस हजार एक सौ बीस रुपये प्रतिमाह कर दिया है। वहीं अंडमान के पूर्व राजनीतिक बंदियों की पेंशन को तीस हजार रुपये से बढ़ाकर अड़तीस हजार सात सौ रुपये कर दिया है। आईएनए समेत अन्य स्वतंत्रता सेनानियों को मिलने वाली तेईस हजार पाँच सौ चालीस रुपये की पेंशन को बढ़ाकर छब्बीस हजार रुपये प्रतिमाह कर दिया है। इसके अलावा आश्रित अभिभावकों को मिलने वाली पेंशन को पंद्रह हजार रुपये से बढ़ाकर उन्नीस हजार तीन सौ पचास रुपये कर दिया है। नए साल में केंद्रीय कर्मचारियों का तीन प्रतिशत महंगाई भत्ता बढ़ने जा रहा है। इससे वेतन में करीब इक्कीस हजार रुपये की बढ़त होगी। वहीं सरकार फिटमेंट फैक्टर को भी बढ़ाने की बात कर रही है। इस फिटमेंट फैक्टर बढ़ने से कर्मचारियों के वेतन में आठ हजार रुपये तक की बढ़त हो सकती है। दोस्तों संभावना जताई जा रही है कि इस नए साल के मौके पर प्रधानमंत्री मोदी इन दोनों पर फैसला ले सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।